नमस्कार, स्वागत है आप सभी का। UPSSSC Mukhya Sevika Bharti को लेकर के बात करेंगे और आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। संशोधित आंसर की आपकी दीपावली के बाद ही आने की उम्मीद है। संशोधित आंसर की पर जो भी कार्य होना था हो चुका है, बट थोड़ा सा आपको इंतज़ार करना पड़ सकता है। और पहले लग रहा था कि शायद आ जाए, बट हमने पहले भी आप सभी को यही बताया था कि दीपावली से पहले पहले आने की उम्मीद कम रहेगी। बाकी आप सभी जानते हैं कि कुछ भी चीज़ें कहीं से भी बताई जाती हैं, बताने दीजिए, आप लोग परेशान मत हुआ करिए, चाहे कट ऑफ को लेकर के या किसी भी चीज़ को लेकर के। और रिजल्ट आपका दिसंबर में ही आने वाला है, दिसंबर से लेट नहीं होगा और दिसंबर से पहले आने की उम्मीद बहुत कम रहेगी। और आप सभी जानते हैं संशोधित आंसर की आने के बाद फिर रिजल्ट पर ही कार्य होता है, यानी कि स्कैनिंग की प्रोसेस हो गई, डाटा फीडिंग की प्रोसेस हो गई, ये सभी आपके रिजल्ट के अंतर्गत आते हैं। तो उसके बाद रिजल्ट पर ही कार्य होता है। और डीबी के लिए कट ऑफ कम रहेगी, डीबी के लिए कट ऑफ कम से कम चार से पाँच, पाँच से छः नंबर, किसी कैटेगरी में ज़्यादा किसी कैटेगरी में कम, तो डीबी के लिए कट ऑफ कम रहेगी। और फाइनल कट ऑफ आप सभी को जो भी हमने बता रखा है, थोड़ा सा आप सभी समय दे दीजिए और एक बार रिवाइज्ड आंसर की आ जाएगी तो आप सभी को और भी सटीक फाइनल आंसर की बताने का प्रयास करेंगे। अभी जूनियर असिस्टेंट बारह सौ बासठ वाली वैकेंसी में संशोधित आंसर की आई है, तो उसमें जीएस में और हिंदी में दो प्रश्नों में बदलाव हुआ है, एक प्रश्न में बदलाव हुआ है ऑप्शन में और एक प्रश्न पे फुल मार्क्स मिला है। और हमने आप सभी को एक बार नहीं कई बार चीज़ें बताई थी कि जितने भी क्वेश्चन ऑब्जेक्शन वाले थे, जिस दिन जिस दिन हमने आंसर की आप सभी को दी थी तो दोनों ही शिफ्टों के, तो दोनों में लगभग तीन चार प्रश्नों को छोड़ दे तो लगभग हमने सभी प्रश्नों के आपको आंसर सही बताए थे। उसमें जो प्रश्न ऑब्जेक्शन वाले थे हमने उन प्रश्नों पर ऑब्जेक्शन भी करवाया है आप, आप ही लोगों से, बहुत लोगों ने ऑब्जेक्शन किया भी है। उसके बावजूद भी एक या अधिकतम दो फुल मार्क्स, एक ही फुल मार्क्स की आप उम्मीद करें, दूसरा भी मिल सकता है। अभी उस पर फाइनल होते ही चीज़ें आप सभी के सामने होंगी। और ऐसा भी हो सकता है कि किसी के किसी क्वेश्चन के ऑप्शन में भी बदलाव आपको देखने को मिले। फुल मार्क्स मिलने पर कभी भी नंबर घटते नहीं हैं, या तो बढ़ेंगे सवा नंबर या एक नंबर या कुछ नहीं, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा अगर आपके पहले से वो क्वेश्चन सही होंगे तो। लेकिन ऑप्शन चेंज होने पर नुकसान होता है, जिसके पहले वो क्वेश्चन सही होंगे उनको नुकसान हो जाता है। और जो नया ऑप्शन आयोग मानते हैं फिर उस ऑप्शन को आप में से जिन लोगों ने भी किया होगा फिर उनको ही केवल फ़ायदा मिलता है, मतलब सबको फ़ायदा भी नहीं मिलता है। तो ऑप्शन चेंज होने से बहुत अधिक बेनिफिट नहीं होता है, लेकिन जिनके वो प्रश्न सही हो जाते हैं बाद में उनको बेनिफिट मिल जाता है। तो संशोधित आंसर की आने के बाद से कई बार ऐसा क्या होता है कि फुल मार्क्स मिले, हमारे नंबर बढ़ गए, किसी क्वेश्चन के आंसर चेंज हो गए, हमारे नंबर फिर वापस से उतने हो गए। तो ओवरऑल कुल मिलाकर के बात करें तो नंबर आपके घटना नहीं चाहिए या घटेंगे नहीं, हाँ लेकिन बढ़ने के चांस बिल्कुल रहेंगे। एक नंबर भी बढ़ सकते हैं, सवा नंबर भी बढ़ सकते हैं, दो नंबर भी बढ़ सकते हैं, सवा दो नंबर भी बढ़ सकते हैं और ढाई नंबर भी बढ़ सकते हैं। एक से दो ही आपको बदलाव देखने को मिल सकते हैं संशोधित आंसर की में। और संशोधित आंसर की आपको दीपावली के पर्व के बाद ही आपको देखने की संभावना, पॉसिबिलिटीज काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उसके बाद आपको जल्दी देखने को मिल जाएगा।
और इस महीने रिजल्ट आने की उम्मीद न के बराबर है, कोई चांस नहीं। रिजल्ट आपका जब भी आएगा दिसंबर में ही आने वाला है और दिसंबर में भी जल्दी आपको देखने को मिल सकता है। इस महीने एक रिजल्ट आ सकता है, उसकी अपडेट आप सभी को बाद में देंगे, लेकिन वो आपकी भर्ती से संबंधित नहीं है। इस महीने एक रिजल्ट आने की उम्मीद है, लेकिन आपका रिजल्ट नेक्स्ट मंथ में ही आने के चांस है। बाकी देखिए आयोग है, अगर उनको लगेगा कि नहीं मुख्य सेविका भर्ती का रिजल्ट पहले दे देना चाहिए तो आपका रिजल्ट दिसंबर की बिल्कुल स्टार्टिंग में भी आ सकता है, बट इस महीने आने के चांस न के बराबर बहुत कम रहेंगे। और संशोधित आंसर की आने के बाद से चाहे कोई भी हमें आश्वासन मिले, कोई भी जानकारी मिले या जो भी चीज़ें होंगी, बिल्कुल कंफर्म होगा तो आपको बताएंगे। थोड़ा भी डाउट लगेगा तो हम लोग तुरंत प्रयास करेंगे, तुरंत कोशिश करेंगे कि आपका रिजल्ट जल्द से जल्द डिक्लेयर हो जाए, ताकि लेखपाल की डीबी जैसे समाप्त हो जाती है तीस नवंबर को, उसके बाद बीडीओ दो हज़ार अठारह की भर्ती है, वो भी आयोग की वरीयता में है, प्रायोरिटी में है कि उस भर्ती को भी पूरी करवाना है। तो कहीं आपकी डीबी लेट ना हो जाए। अभी आप देखेंगे कि इस तरह की चीज़ें हो सकती हैं, आपको पता चले कहीं से कि नहीं लेखपाल के बाद आपकी डीबी होगी। बीडीओ की जो भर्ती है पुरानी भर्ती है और उसको चुनाव से पहले पहले आयोग को पूरा करना है, लेखपाल की भर्ती की तरह। लेखपाल की भर्ती के तो की जो भी अभ्यर्थी है उनको तो बहुत जल्द खुशखबरी मिल जाएगी दिसंबर में ही, लेकिन बीडीओ 2018 भर्ती के अभ्यर्थियों को यहाँ पर इंतजार करना पड़ रहा है। इसके अलावा और भी भर्तियाँ हैं, एएसओ की भर्ती है, जेई 2018 की भर्ती है, बहुत पहले इनका रिजल्ट आना है, लेकिन वेट किया जा रहा है, कुछ ना कुछ वहाँ पे दिक्कतें हो रही हैं, कहीं पर अर्था का, कहीं पर कुछ दिक्कत है। तो फिलहाल में आपकी भर्ती में कोई डिले ना हो, इसलिए हम लोग रेगुलर कोशिश करेंगे। कोशिश में बस हमें यही करना है कि सचिव सर से हम लोग मिलते रहेंगे, बीच बीच में रिक्वेस्ट करते रहेंगे, आपकी भर्ती चुनाव से पहले पहले हर हाल में हम लोगों को पूरी करवा लेना है। हम लोग रिक्वेस्ट करेंगे, निवेदन करेंगे, आपकी भर्ती शत प्रतिशत पूरी होगी। फिलहाल में अभी के हिसाब से आपकी भर्ती शत प्रतिशत पूरी होगी चुनाव से पहले पहले, यानी मार्च तक। नॉर्मलाइजेशन का बहुत अधिक प्रभाव नहीं पड़ेगा, आधा नंबर से एक नंबर बहुत अगर अधिक फर्क पड़ा तो, बाकी आप आधा नंबर ही मान करके चलें, ऐसे नहीं तीन चार पाँच नंबर फर्क पड़ जाता है, क्योंकि आप लोग पूछते हैं ना कहीं से कुछ बताया गया हो तो इस तरह से नहीं होता है, ना ही तीन चार पाँच नंबर कॉमन मार्क्स मिल जाते हैं। हाँ, कुछ ऐसी भर्तियाँ हैं आयोग की, एक भर्ती मंडी परिषद की हुई थी, वहाँ पर जितना आप सोच नहीं सकते उससे भी अधिक फुल मार्क्स मिल गए थे। तो कई बार क्या होता है कि क्वेश्चन पेपर बनाने में कुछ गलतियां हो जाती हैं, लेकिन आप देखेंगे अभी नए सिरे से नई एजेंसी परीक्षा करवा रहे हैं और पेपर का लेवल भी आप देखेंगे तो पहले की तुलना में काफ़ी हार्ड आने लगा है। क्वेश्चन भी बहुत कम उसमें गलत पाए जाते हैं, एक नंबर फुल मार्क्स मिलना मुश्किल हो जाता है। तो बहुत अधिक प्रभाव, बहुत अधिक फर्क नहीं पड़ना है संशोधित आंसर की आने के बाद से। एक नंबर, डेढ़ नंबर, दो नंबर, अधिकतम एक नंबर, सवा नंबर, दो नंबर, सवा दो या फिर ढाई नंबर, ठीक है, एक या सवा, डेढ़ नंबर का फर्क तो पड़ेगा नहीं, एक नंबर का फर्क पड़ेगा या फिर सवा नंबर का या फिर दो नंबर का या फिर सवा दो नंबर का या फिर ढाई नंबर का फर्क पड़ेगा। और नॉर्मलाइजेशन से अधिकतम आधा आधा नंबर ही मान के चले आप, अधिकतम एक नंबर का फर्क पड़ सकता है, उससे ज़्यादा नहीं। एक ही दिन में एग्जाम हुआ है, दो शिफ्टों में एग्जाम हुआ है, दोनों ही पेपर के लेवल में बहुत अधिक डिफरेंस नहीं है। जब आप सभी को खुद समझ में आएगा चीज़ें कि जब दोनों ही शिफ्टों में देखा जाएगा कि आप लोगों के एवरेज मार्क्स कितने आ रहे हैं, उसी के आधार पर नॉर्मलाइजेशन रूल को लागू किया जाता है, तो बहुत अधिक उसमें फ़र्क नहीं पड़ने वाला है।
यानी कि अगर आप शिफ्ट फर्स्ट में तो आप बहुत अधिक परेशान ना हो कि हमारे नंबर घट जाएंगे क्या ज़्यादा, ऐसा कुछ नहीं है। सेकंड शिफ्ट में तो आपको बहुत अधिक बेनिफिट नहीं मिलेगा। हाँ ये है कि आपको बेनिफिट शत प्रतिशत मिलेगा। और कट ऑफ को लेकर के आप लोग बिल्कुल भी परेशान मत होइए। कट ऑफ हमने सिर्फ एक बार बताया है और जो भी जानकारी बिल्कुल सही थी वही आपको बताने की हमने कोशिश की है। और आप लोग लगातार बताते भी रहते हैं नंबर अपने कि हमारे इतने मार्क्स हैं, इतने नंबर हैं, और हमें पूरा विश्वास है कि कट ऑफ बहुत हाई नहीं जाना चाहिए। सीटें बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन सीटें बहुत कम नहीं है। छब्बीस सौ तिरानवे सीटें बहुत होती हैं। UPSSSC की अगर आप बाकी भर्तियों से कंपेयर करेंगे, एएनएम का लेखपाल का छोड़ दीजिए, बाकी सभी भर्तियों में आपको हज़ार पंद्रह सौ से ज़्यादा सीटें कहीं नहीं देखने को मिलेंगी। तो छब्बीस सौ तिरानवे सीटें भी कम नहीं होती हैं। बाकी आप सभी अपना ध्यान रखें, आगे की जो भी सही और ऑथेंटिक जानकारी मिलेगी समय समय पर आप सभी को उसकी अपडेट देते रहेंगे। आपको कुछ भी पूछना हो आप कमेंट कर लीजिएगा, आप हमें व्हाट्सएप या कॉल कर सकते हैं अगर आपको बहुत आवश्यक लगे। वीडियो को आप सभी प्लीज़ लाइक करके शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी तक सही जानकारी सभी को मिलती रहे। और अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। धन्यवाद।